Hey guys, welcome to my channel teach to learn. जैसा कि आपको पता है, हमने सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें हम NCERT की बुक्स को कवर कर रहे हैं और हमारा अब थर्ड चैप्टर चल रहा है जिसका नेम है heat. इससे पहले हमने कवर किया जो video, उसमें हमने बात करी थी क्लिनिकल thermometer के बारे क्लिनिकल thermometer के बारे में हमने सबसे पहले बात करी थी। इससे पहले जो हमने video करी थी उसमें हमने बात करी थी लेबोरेटरी thermometer के बारे में और इस उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस थे वो हम डिस्कस कर चुके हैं। आज की जो video हमारी रहने वाली है उसमें हम बात करने वाले हैं transferofheat के बारे में, जिसमें हम कवर करेंगे कि जो heat है वो ट्रांसफ़र कैसे होती है किसी भी सब्सटेंस से। अब जैसे आपने देखा तो होगा ही, जब हम कभी भी खाना बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, फ्लेम के ऊपर फ्राइंग पैन वगैरह रखते हैं, तो जो फ्राइंग पैन है वो हॉट कैसे हो जाती है, कैसे जो फ्लेम की heat है वो उस फ्राइंग पैन को गर्म कर देती है। और जब हम heat को मतलब फ्लेम के ऊपर से अपने यूटेंसिल्स को हटा लेते हैं तो फिर कैसे वो धीमे धीमे ठंडा हो जाता है। तो ये जो सारे क्वेश्चंस हैं उनका जवाब हमें आज की video में मिल जाएगा, तो आप इसको एंड तक अच्छे से देखिए। तो देखिए, जो heat है वो ट्रांसफ़र हो रही है पैन से सराउंडिंग में, जब हमने उसको फ्लेम से हटा के नीचे रख दिया। तब इन दोनों केसेस में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हो क्या रहा है, जब जो पैन है जैसे heat के ऊपर रखा हुआ है यहाँ पर पैन, तो गरम से जो मतलब heat है वो कहाँ से ट्रांसफ़र हो रही है, हॉटर से ट्रांसफ़र हो रही है। ये पैन ठंडा है कोल्डर की तरफ, और जब हमने इसको सराउंडिंग में रख दिया इस पैन को, तो फिर जो सराउंडिंग है, जो हमारा पूरा का पूरा सराउंडिंग है वो कैसा है, कोल्ड है। तो it means अब भी heat कहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र हो रही है, हॉटर से कोल्ड की तरफ। तो बेसिकली हो क्या रहा है, जो heat फ्लो कैसे कर रही है from hotter object to the colder object. In fact in all cases heat flow from a hotter object to colder object. Means कि जो heat बेसिकली फ्लो कैसे करती है हॉटर ऑब्जेक्ट से कूलर ऑब्जेक्ट की तरफ। तो अब ये तो हमने बात कर लिया कि heat फ्लो करती है, पर ये जो heat आखिर ये फ्लो कैसे कर रही है, यही तो हमने देखना है ना। उसके लिए देखो एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। इस एक्सपेरिमेंट में क्या करा हुआ है, एक रोड ली हुई है मेटल की और उसके ऊपर यहाँ पर वैक्स लगा दिए गए हैं। ये सब क्या है जो हमें दिख रहे हैं, ये क्या है, वैक्स लगी हुई है। और इसके एक एंड पे जब हम कैंडल ब्लो करेंगे तो क्या होगा, जो इसके पास वाली वैक्स है वो सबसे पहले मेल्ट हो जाएगी तो इसमें हम देख क्या रहे हैं कि जो पास वाली सबसे पहले मेल्ट हुई, उसके बाद अगली वाली मेल्ट होगी, फिर अगली वाली मेल्ट होगी। तो बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है, जो heat है वो कहाँ से कैसे कैसे ट्रांसफ़र कर रही है, उसके नियरेस्ट एंड से अदर एंड की तरफ ट्रांसफ़र कर रही है। तो वो प्रोसेस जिसमें हीट ट्रांसफ़र होता है हॉटर एंड से कोल्डर एंड की तरफ, उसको हम क्या कहते हैं, conduction कहते हैं। तो जो conduction है मेनली किस में होता है, it's occur mainly in solids. जो conduction है वो कहाँ होता है, सॉलिड्स में होता है। In solids generally the heat is transfer by the process of conduction. Do all substances conduct heat easily? तो क्या हम ये कह सकते हैं जितने भी सॉलिड सब्सटेंस हैं क्या वो heat ईजिली कंडक्ट कर लेंगे? क्योंकि अभी हमने कहा ना कि सॉलिड्स में heat कैसे ट्रांसफ़र होती है, बाय conduction. जैसे कि जो पैन था वो भी क्या था, सॉलिड ही था, तो पैन में भी यही हो रहा था, जो heat थी वो उसके heat कूलर हॉटर एंड से कूलर एंड की तरफ ट्रांसफ़र हो रही थी। इसी कारण जो पैन हो रहा था वो हॉट हो रहा था। और किस कौन सा प्रोसेस होता है, ये conduction होता है। अब देखो, आपने कभी सोचा होगा कि जब हम पैन, जैसे ये हमारे पास पैन है, ठीक है, तो उसका जो हैंडल होता है, हम क्या करते हैं जब भी वो फ्लेम पर होता है तो हम क्या करते हैं, उसको इसी हैंडल से उठा लेते हैं। तो अब देखो ये जो पैन है ये तो क्या हो चुका है, हॉट हो चुका है, पर जो इसका हैंडल है वो हॉट क्यों नहीं है? ये जो हैंडल है ये कोल्ड ही है, क्या इसने इसमें हीट ट्रांसफ़र नहीं हुई? अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कुछ जो मैं कुछ सॉलिड सब्सटेंस ऐसे होते हैं जिसमें से heat पास कर जाती है ईज़िली। ऐसे सब्सटेंस को हम क्या कहते हैं, कंडक्टर कहते हैं। वो होते हैं कंडक्टर्स जिसमें से heat वगैरह ईज़िली पास कर जाती है। जैसे कि एलुमिनियम, आयरन और कॉपर, ये सब क्या हैं, कंडक्टर्स हैं। और ऐसे सब्सटेंसेस जिसमें से heat पास नहीं करती है, जैसे अभी हमने बात करी प्लास्टिक की, जो फ्लाइंग पैंस के हैंडल वगैरह होते हैं वो इन्हीं के बने रहते हैं। ये सब क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर्स होते हैं heat के। इसी के कारण इन्हें हम क्या कहते हैं, इंसुलेटर कहते हैं। तो जो वाटर और एयर हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं heat के। अब ऐसा क्यों? क्योंकि वाटर और एयर इनमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे ये क्या है, एयर है, एयर के मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा दूर दूर होते हैं। इसी के कारण heat के ये ईज़िली गुड कंडक्टर नहीं होते हैं। और जो वाटर होते हैं उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं एच टू ओ होते हैं, उन उनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना उनकी बॉन्डिंग स्ट्रांग होती है। इसी के कारण जब हम उन्हें हीट करते हैं तो वो हीट में पार्टिसिपेशन नहीं कर पाते। इसी के कारण वाटर भी क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं हीट के, ठीक है। तो, तो मतलब पुअर कंडक्टर है तो फिर क्या इनमें हीट ट्रांसफ़र ही नहीं होगी? ऐसा नहीं होगा। इनमें हीट जो ट्रांसफ़र होती है उसका एक अलग प्रोसेस होता है, उसको हम ये जो हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है उसमें देखते हैं कैसे हुआ। अब देखो इस एक्टिविटी में क्या है, एक फ्लास्क में वाटर रखा हुआ है। जब वाटर पूरा स्टिल हो जाएगा तो उसमें हम क्या ऐड कर देंगे, पोटाशियम परमैंगनेट ऐड कर देंगे। उसके बॉटम पे, ये जो फ्लास्क है उसके बॉटम पे हम क्या ऐड कर देंगे, पोटाशियम परमैंगनेट ऐड कर देंगे यूजिंग स्ट्रॉ। उसके बाद जब वो हीट होगा वाटर जिसमें हमने पोटाशियम परमैंगनेट डाला है, तो हम देखते हैं कि जो ऑब्जर्वेशन होती है वो क्या निकल कर आएगी। देखो, when water is heated the water near the flame gets hot and water hot water risen up, the cold water from the sides moves down toward the source of it. अब इसमें क्या है, ये क्या है, बॉटम फ्लास्क है। इसमें जब नीचे वाला वाटर के मॉलिक्यूल्स जब हॉट होंगे, जब हमने इसे बर्नर के नीचे रखा है तो ये जो हॉट वाले एयर मॉलिक्यूल्स होंगे ना वो ऊपर चले जाएँगे और ऊपर जो कोल्ड वाले वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो कहाँ आ जाएँगे, नीचे आ जाएँगे। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, जो भी नीचे वाले हॉट हो जाएँगे वाटर मॉलिक्यूल्स वो ऊपर चल चले जाते जाएँगे और जो कोल्ड वाटर है वो क्या होता है, नीचे आता जाएगा। ये हमें कैसे पता चला, जब हमने पोटाशियम परमैंगनेट इसमें डाला था ना तो उसका क्या था कलर, ब्लैक था। तो इसी के कारण हमें पता चलता गया क्योंकि ब्लैक वाला जो पोटाशियम परमैंगनेट था जैसे जैसे हीट अप होता गया वो क्या होते गए, उसके मॉलिक्यूल्स ऊपर जाते गए और फिर साइड में जो वाटर कोल्ड था उसके मॉलिक्यूल्स क्या आते गए, नीचे आते गए। तो ये प्रोसेस जिसमें ये प्रोसेस तब तक होगा जब तक पूरा का पूरा वाटर हॉट नहीं हो जाता। तो इस तरह का मोड ऑफ हीट ट्रांसफ़र उसको हम क्या कहते हैं, convection कहते हैं। ये जो मेनली इस तरह का mode of trans mode of heat transfer किस में होता है, वाटर्स में होता है और ये किसमें होता है, एयर में होता है। देखो ये तो हमने बात कर ली वाटर की, तो एयर में कैसे होगा, उसमें भी ऐसे ही होगा। The air near the heat source get hot, उसमें भी क्या है, जो हीट सोर्स के पास एयर होगी वो क्या हो जाएगी, हॉट हो जाएगी और फिर ऊपर चली जाएगी। और the air from the side comes in to take its place. जैसे अभी यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या है, एयर्स के मॉलिक्यूल्स हैं, एयर्स के मॉलिक्यूल्स हैं। यहाँ की एयर अगर हॉट होगी तो ये कहाँ चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। अब ऊपर वाले एयर मॉलिक्यूल्स तो हॉट नहीं है तो वो क्या करेंगे, इसी की प्लेस पर वापस आ जाएंगे। वही इन्होंने कहा है, the air from the side, ये क्या थी side, comes in to take its place, मतलब यहाँ के एयर मॉलिक्यूल्स ऊपर चले गए तो ऊपर वाले एयर मॉलिक्यूल्स यहाँ आ जाएंगे और इसकी क्या ले लेंगे, प्लेस ले लेंगे। In this way air gets heated, तो इसी तरह एयर भी हीटेड होती है, मतलब कि उसका भी mode of transfer of heat क्या हो जाएगा, convection हो जाएगा। अब उसके लिए ना हम यहाँ पे जो एक्टिविटी दी है उसमें करते हैं। देखिए आपने कभी भी देखा होगा कि जब हम कैंडल के ऊपर डायरेक्टली अपना हैंड प्लेस करते हैं तो वो वाला पार्ट ज़्यादा हॉट लगता है एज़ कंपेयर टू जो हैंड हमारे साइड में है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा convection के कारण ही होता है, क्योंकि जो हैंड हमारा ऊपर है उसमें डायरेक्टली यहाँ वाला जो एयर है वो हॉट हो रही है और सीधा कहाँ चली जा रही है, ऊपर चली जा रही है, और ऊपर की जो कोल्ड एयर है वो वापस यहाँ आके इसकी जगह ले ले रही है। इसी के कारण यहाँ की जो एयर है पूरी की पूरी क्या हो जाती है, हॉट हो जाती है। पर जो साइड वाली है वो उतनी ज़्यादा हॉट नहीं होती जितनी ज़्यादा हॉट ये ऊपर वाला हमारा, जितने ज़्यादा हॉट हमें ऊपर वाला हैंड लगता है। पर जो साइड वाला है वहाँ पर भी कुछ ना कुछ हॉटनेस तो होती है। तो वो कैसे होती है? क्योंकि साइड में हम ये भी नहीं कह सकते कि convection है, ठीक है, और conduction तो हो ही नहीं रही है। तो उसके लिए क्या है, उसके लिए हम एक और ट्रांसफ़र पढ़ेंगे, पढ़ेंगे जिस, जिसको हम क्या कहते हैं, radiation. अब ये radiation क्या है, देखो, जो ही when we come out in the sun, जब हम सन में आते हैं ठंड में तो हमें क्या फील होती है, वार्म फील होती है। अभी वार्म हमें फील कैसी हुई, कैसे सन की जो heat है हमारे तक पहुंची, क्योंकि सन तो बहुत ही ज़्यादा दूर है। It can't reach us by conduction और convection, क्योंकि conduction से भी नहीं हो सकता और convection, convection में तो कितना टाइम लग जाएगा, कितनी ज़्यादा दूर है वो, कब उसकी एयर heat होगी सन के पास वाली, कब दूसरी एयर वहाँ पर जाएगी, कब ऐसे ऐसे करते करते तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इट मीन्स वो convection भी नहीं है। तो फिर ये कौन सा मेथड है HeatTransfer का, क्योंकि कोई भी, कोई मीडियम ही नहीं है वहाँ पर, तो एयर मीडियम प्रेजेंट ही नहीं है अर्थ और सन के बीच में, क्योंकि कई ऐसे पार्ट आते हैं स्पेस में जहाँ पर वैक्यूम होता है, तो फिर वहाँ पर HeatTransfer कैसे होता है? From the sun the heat comes to us by another process. उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, radiation कहते हैं। The transfer of heat by radiation does not require any medium. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो radiation में heat की ट्रांसफ़र होती है उसके लिए किसी भी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है। It can take place whether a medium is present, medium present होगा तो भी और मीडियम नहीं प्रेजेंट होगा तो भी ये जो radiation है वो हो जाएगा।
अब इससे हमें एग्जाम्पल है, देखो जब भी हम रूम में बैठते हैं, रूम में हीटर के सामने, तो हमें इसी प्रोसेस से ही पूरा का पूरा जो रूम है वो इसी प्रोसेस के कारण ही हमें ऐसा लगता है कि वो रूम पूरा गर्म हो चुका है। और जो फ्लेम की हमने बात करी थी, हॉट यूटेंसिल्स जब फ्लेम से हम दूर रख दे रहे थे तो जो heat है वो सराउंडिंग में भी इसी प्रोसेस से ही ट्रांसफ़र हो जा रही थी, radiation के प्रोसेस से ही। और जो हमारी बॉडी है वो भी heat देती है सराउंडिंग को और रिसीव करती है heat बाय radiation, क्योंकि हमारी बॉडी में से भी heat कंटिन्यूसली बाहर निकलती रहती है और वो सराउंडिंग से heat और गेन भी करती रहती है with the help of radiation. तो समझ में आया कि जो radiation है वो क्या है। All hot bodies radiate heat, जितनी भी हॉट बॉडीज़ हैं वो क्या करती हैं, heat रेडिएट करती हैं। When this heat fall on some object, जब कोई भी heat किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर होगा तो कुछ ही heat वो क्या करेगा, रिफ्लेक्ट कर देगा, कुछ heat वो एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ heat उसी की बॉडी में से ट्रांसमिटेड हो जाएगा, ट्रांसमिट हो जाएगा। The temperature of the object increase due to, अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का temperature इंक्रीज हुआ है तो इट मीन्स क्या है, उसने जो heat है वो क्या कर ली है, एब्जॉर्ब कर ली है। ओके, तो ये तो बात होगी हमारे तीनों जो मेथड थे transferofheat के। सबसे पहले क्या था, conduction था जिसके थ्रू सॉलिड्स heat हीटअप हो रहे थे। उसके बाद हमने बात करी convection की, जिसके थ्रू क्या हो रहा था, जो वाटर था या फिर जो गैसेस थे उसमें HeatTransfer हो रही थी। उसके बाद हमने बात करी radiation की। Radiation में क्या है, इसको किसी भी मीडियम की रिक्वायरमेंट ही नहीं है heat को ट्रांसफ़र करने के लिए। अब देखिए यहाँ पर कुछ landbreeze और seabreeze के बारे में बताया हुआ है, तो हम उसको स्टडी कर लेते हैं। देखो डे टाइम में क्या होता है, हमने सबसे पहले ही पढ़ लिया था, जो heat है वो हॉटर ऑब्जेक्ट से कहाँ जा रही थी, हॉट से किसकी तरफ जा रही थी, कोल्ड की तरफ जा रही थी। अब देखो जो कोस्टल एरियाज़ होते हैं जहाँ पर रेत ज़्यादा होती है, वहाँ पे आपने नोटिस किया होगा दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और रात में क्या होती है, ठंड होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दिन में अगर आप देखिए, दिन में क्या होता है, वहाँ पर जो ये लैंड है वो बहुत ही जल्दी क्या हो जाती है, हॉट हो जाती है। और जो ये सी है, सी को हॉट होने में और कोल्ड होने में टाइम लगता है, और सी क्या रहता है, कोल्ड होता है। और अभी हमने देखा जो heat है वो हॉट से कहाँ जाती है, कोल्ड की तरफ जाती है। जब एयर ये इस रीजन से, जो रीजन हॉट है, लैंड हॉट है, वहाँ से कहाँ जाएगी, कोल्ड की तरफ जाएगी। तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पर एयर खाली हो जाएगा, तो उसको भरने के लिए कोल्ड एयर कहाँ, जो सी है वहाँ से कहाँ आ जाएगी, लैंड में आ जाएगी। तो यहाँ पर डे टाइम में क्या हो रहा है, जब कभी अगर आप समुद्र के पास खड़े रहेंगे तो यहाँ पर हो क्या रहा है, बेसिकली जो कोल्ड एयर है वो सी से कहाँ आ रही है, लैंड पर आ रही है। इसीलिए अगर आप यहाँ पर लैंड पर खड़े रहेंगे तो आप देखेंगे समुद्र के आगे खड़े होके कि वहाँ से ना हमें ठंडी ठंडी हवा आएंगी। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि डे के टाइम में जो लैंड है वो क्या हो जा रही है, बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जा रही है। गर्म होने के कारण हीट ट्रांसफ़र हो रही है हॉट से कोल्ड की तरफ, और यहाँ पे एयर प्रेजेंट नहीं है तो उस एयर को प्रेजेंट करने के लिए जो ठंडी हवा है वो सी से कहाँ आ रही है, लैंड की तरफ आ रही है। तो इसको याद करने का तरीका क्या है कि हमने ठंडी हवा को देखना है। अगर ठंडी हवा सी से आ रही है तो हम उसको क्या नाम दे देंगे, seabreeze नाम दे देंगे। इट मीन्स डे टाइम में क्या हो रहा है, seabreeze हो रहा है। पर नाइट में क्या होगा, अभी हमने देखा कि जो लैंड है जल्दी ही गर्म होती है और जल्दी ही ठंडी होती है, और नाइट में क्या होगा, नाइट में ये जो लैंड है बहुत ही जल्दी ठंडी हो जाएगी। मतलब कि तो जो नाइट है उसमें क्या हो रहा है, जो लैंड है वो बहुत ही जल्दी ठंडी हो गई है, पर लैंड के कंपैरिजन वाटर क्या है, अभी भी हॉट है। तो यहाँ पर क्या होगा, वाटर से हॉट एयर लैंड की तरफ आएगी और लैंड से कोल्ड एयर कहाँ चली जाएगी, वाटर में चली जाएगी। तो अभी मैंने आपको क्या कहा कि जो ब्रीज है उसको कैसे याद रखना है, ठंडी है हवा की तरह से। अब ठंडी हवा यहाँ कहाँ से कहाँ जा रही है, लैंड से जा रही है वाटर की तरफ, तो इस, इसको हम क्या कह देंगे, landbreeze कह देंगे। अभी देखो वही यहाँ पर लिखा भी हुआ है, जो पीपल कोस्टल एरिया में रहते हैं वो यही इंटरेस्टिंग फिनोमिना उनको देखने को मिलता है कि डे में जो लैंड होती है बहुत जल्दी हीट कर जाती है वाटर से, और उसकी air over the land become hotter and rise up, rise कर जाती है, और cooler air from the sea, sea से कहाँ आ जाती है, वो लैंड की तरफ आ जाती है। और जब वार्म एयर लैंड से मूव करती है सी की तरफ, मतलब वही हो रहा है, एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है। जो सी है वहाँ से कैसी हवा आ रही है, ठंडी हवा आ रही है, और लैंड से कैसी हवा जा रही है, हॉट हवा जा रही है। तो सी से कैसी हवा आ रही है, ठंडी हवा, और ठंडी हवा जहाँ से आ रही है हम उसको वैसे ही ब्रीज़ बोलेंगे। तो इट मीन्स ये कौन सी ब्रीज़ हो जाएगी, seabreeze हो जाएगी। और मीन्स सुबह वहाँ पर कैसी हवा आएगी, ठंडी हवा आएगी। तो इस ठंडी हवा को रिसीव करने के लिए उनके जो हाउसेज के विंडो होती हैं वो सी की तरफ मुंह करे हुए बने होते हैं। और नाइट में एग्जैक्टली इसका क्या होता है, रिवर्स हो जाता है।
जो वाटर होता है कूल होने में उसको ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत धीमे धीमे कूल होता है, इसीलिए ठंडी हवा लैंड से मूव करती है। अब ठंडी हवा कहाँ से मूव कर रही है? लैंड से, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? landbreeze कहते हैं। सो आई होप आज का ये जो टॉपिक था जिसमें हमने मेनली बात करी ट्रांसफ़र और हीट के बारे में, transferofheat के बारे में, और दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या थे, seabreeze और landbreeze. इसको बेसिकली याद कहाँ से रखना है, जहाँ से ठंडी हवा आ रही है वही क्या हो जाएगा, ब्रीज़ हो जाएगा। जैसे सी से ठंडी हवा आए तो seabreeze, और लैंड से ठंडी हवा सी की तरफ जाए तो वो क्या हो जाएगा, landbreeze हो जाएगा। अगर आपको video पसंद आई हो तो video को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.